अस्सलाम वालेकुम। CAF 04 Lecture 75, आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। आज क्या पढ़ने जा रहे हैं आज हम? कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। आधा आइन कल हमने पढ़ लिया था और याद कर लिया था, आधा आइन आज हम पढ़ेंगे और याद कर लेंगे। बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, इसमें सिर्फ आपसे रिक्वायर्ड इतना है, आई कैप इतना रिक्वायर कर रहा है कि आपको नाम पता हो कि पाकिस्तान का आइन कितने हिस्सों में डिवाइडेड है और हर पार्ट बारह पार्ट्स में, और हर पार्ट में क्या-क्या इंफॉर्मेशन, क्या-क्या चीज़ें डिस्कस हुई हैं, सिर्फ ये बेसिक नॉलेज होना चाहिए। एग्जैक्ट उनकी डिटेल जो प्रोविजन है पैराग्राफ वो रिक्वायर नहीं कर रहा, सिर्फ पार्ट्स और हर पार्ट के अंदर बेसिक इंफॉर्मेशन क्या डिस्कस होनी चाहिए। तो बताइए कल जो हमने स्टडी किया पहले पार्ट का क्या टाइटल था? Introductory part. Introductory part में क्या इंफॉर्मेशन दी गई थी? नेम ऑफ कंट्री क्या है, क्या किस मुल्क का आइन है ये? पाकिस्तान नहीं, आइन में जो नाम लिखा है वो बताओ। इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। और क्या इंफॉर्मेशन है? Territories of Pakistan. Territories Pakistan आइन में क्या लिखा है, कितनी टेरिटरीज है पाकिस्तान की?
फोर प्रोविंसेस है,
फोर प्रोविंसेस हैं, फाटा है और,
फेडरल, फेडरल और
और, अ, इस्लामाबाद, फेडरली एडमिनिस्टर्ड टेरिटरीज। इसके अलावा क्या इंफॉर्मेशन है इंट्रोडक्टरी में?
रिलीजियस इस्लाम,
रिलीजन क्या होगा? इस्लाम होगा। और elimination of exploitation, protection of law, ये इंट्रोडक्टरी में था सारी चीजें। और लॉयल हो, और फिर हाई ट्रीजन क्या है और उसकी पनिशमेंट क्या है। जी सेकंड पार्ट का क्या टाइटल था? Fundamental rights and principles of Policies.
Principle of policy.
जी क्या फंडामेंटल राइट्स हैं? आइन क्या फंडामेंटल राइट्स देता है?
It defines state,
state को बताता है, क्योंकि राइट स्टेट ने देने ना, तो पहले तो ये तो पता चलता है स्टेट है क्या, क्या है स्टेट, किसको बोलते हैं state?
Parliament, federal government and federal
parliament, federal government और प्रोविंशियल गवर्नमेंट।
Federal government, provincial government.
इसके अलावा क्या डिस्कशन हुई है इसमें? फंडामेंटल राइट, हर लॉ जो कि आइन के अगेंस्ट होगा वो वाइड है। और Child labour, compulsory labour is prohibited.
Child labour is prohibited.
State will provide free education to all child, all children, और
No discrimination.
No discrimination of access to public places,
और restraint of trade भी कर सकते हैं।
Procedure for arrest and detention. अच्छा, ये दो पार्ट, थर्ड पार्ट का क्या टाइटल था, क्यों नहीं याद किया? थर्ड पार्ट का क्या टाइटल? ओ भाई, थर्ड पार्ट का क्या टाइटल है?
फेडरेशन ऑफ
फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान। क्या बताता है इसमें आइन?
प्रेसिडेंट और पार्लियामेंट
प्रेसिडेंट और पार्लियामेंट के बारे में, प्रेसिडेंट के बारे में क्या बताता
पार्लियामेंट प्रेसिडेंट के बारे में बताता है कि उसकी नौकरी किस हद तक और क्या क्या
है? टर्म ऑफ ऑफिस क्या होगी, क्वालिफिकेशन क्या है, रिमूव उसे कैसे किया जा सकता है, उसकी पावर्स क्या है और लिमिटेशंस। क्या लिमिटेशन होती है? प्रेसिडेंट ने किसके एडवाइस के मुताबिक एक्ट करना होता है? कैबिनेट और प्राइम मिनिस्टर। शाबाश। और जो, अ, इसी के अंदर दूसरा हिस्सा कौन सा है?
पार्लियामेंट।
पार्लियामेंट का। उसमें क्या बताता है? पार्लियामेंट के मेंबर्स, उनकी qualification, disqualification, duration, legislative procedures. लेजिस-, अच्छा, ये लेजिस्लेटिव प्रोसीजर हमारे सिलेबस में डिटेल में है, ये आगे स्टडी करेंगे हम। लेजिस्लेटिव प्रोसीजर को खास तौर पे अंडरलाइन कर लीजिए कि लेजिस्लेटिव प्रोसीजर से मुराद क्या है? लॉ मेकिंग प्रोसेस। पाकिस्तान में कानून बनने का, कानून साजी का अमल क्या है, उसमें डेफिनेटली पार्लियामेंट होगी इन्वॉल्व। पार्लियामेंट के अंदर ही लिखा हुआ ना उसने। नेक्स्ट पार्ट कौन सा था? प्रोविंसेस। प्रोविंसेस के relationship between federation and provinces. Province, पहले फेडरेशन, फिर प्रोविंसेस, फिर relationship between federation and provinces.
Finance
Provinces में क्या बताता है?
उसकी कंपोजिशन, प्रोविंशियल असेंबली की कंपोजिशन
हाँ, प्रो-, प्रोविंशियल असेंबली की, गवर्नर की कंपोजिशन,
और उनकी फाइनेंस की कंपोजिशन वगैरह।
उनके फाइनेंस की composition, financial procedure, relationship between federation and provinces, इसमें क्या डिस्कस करता है कि लेजिस्लेटिव पावर की डिस्ट्रीब्यूशन होनी चाहिए प्रोविंसेस को और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स के।
financial
स्पेशल प्रोविजन, स्पेशल प्रोविजंस कौन सी है? काउंसिल ऑफ कॉमन, बिल्कुल ठीक है। और नेक्स्ट, ये पांच छह पूरे हो गए, पांच छठा कौन सा है?
Finance property suits,
finance property source. इसमें क्या डिस्कशन होती है?
फाइनेंशियल उनके between provincial and distribution
Distribution of revenue between federation and provinces और
imposition and
impose certain taxes impose करने हैं, एग्जेम्पशंस देनी है,
borrowing
borrowing power, borrowing powers के कहाँ से बारो कर सकते हैं फेडरेशन या ग-, जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है। और एनुअल, वो एनुअल बजट की बात भी कर रहा था इसमें कोई, पावर ऑफ ऑडिटर नहीं, इसमें कोई एनुअल बजट की बात होती थी, वो प्रोविंसेस वाले में। हाँ, ठीक है, ठीक जी। इसमें कोई पॉइंट ऐसा जो आपको समझ में ना आया हो तो पूछ लीजिए। ये याद करना थोड़ा सा मुश्किल है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, लेकिन बहरहाल सिलेबस में चीज़ है तो याद तो करनी पड़ेगी। मैंने आपको बताया था आई कैप इसको कैसे टेस्ट कर सकता है, कोई सी एक दो पॉइंट दे के, एक दो पार्ट्स के नाम दे के आपसे पूछेगा बताओ किसमें क्या, या हो सकता है एमसीक्यू में भी टेस्ट कर ले। एमसीक्यू में कैसे टेस्ट कर सकता है वो, कोई सी एक डिटेल में जो इन्फॉर्मेशन लिखी हुई है ना, कोई सी इन्फॉर्मेशन निकाल के आपसे कहेगा बताओ ये किस वाले सेक्शन में इसका जिक्र है, किस वाले पार्ट में जिक्र है, या कोई से चार नाम लिख के आपसे बताएगा, पूछेगा बताओ इसमें कौन सा ऐसा पार्ट है जो कि आइन का हिस्सा नहीं है। उसमें तीन पार्ट तो वो होंगे जो हमने पढ़े हैं और एक कोई अजीब सा नाम दे देगा जो मिलता जुलता लग रहा होगा, तो टैकल कर लेंगे। आगे चलें, नेक्स्ट सेवन्थ पार्ट। टोटल बारह पार्ट है, छह पार्ट कल पढ़ लिए थे, छह आज पढ़ने लगे। सातवां हिस्सा जुडिशरी, जुडिकेचर, जुडिशरी के बारे में, यानी आइन हमें जुडिशरी के बारे में भी बताता है कि ये कैसे काम करेगी। जुडिशरी से मुराद क्या है? अदालत। अच्छा, अदालत के डिफरेंट लेवल्स होते हैं, आपको पता है। जो लोअर कोर्ट्स होती हैं, लोअर, उन्हें क्या कहते हैं? सिविल कोर्ट या सेशन कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स वगैरह। और जो उससे ऊपर हाई कोर्ट, उससे ऊपर सुप्रीम कोर्ट। कह रहा है इट इंक्लूड्स इस्टेब्लिशमेंट, इस्टेब्लिशमेंट से मुराद के कोर्ट्स कैसे इस्टेब्लिश किए जाएंगे, जुरिस्डिक्शन, कोर्ट की जुरिस्डिक्शन क्या होगी। जैसे कहता है सुप्रीम, बताइए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जुरिस्डिक्शन और लाहौर हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन एक जैसी है क्या? नहीं है। ठीक है, जुरिस्डिक्शन सुप्रीम कोर्ट की पूरे पाकिस्तान पे है, जबकि जो सुप्रीम कोर्ट के अलावा जो कोर्ट्स है, हाई कोर्ट है या सिविल, इनकी एक सर्टन जुरिस्डिक्शन होती है। नहीं, establishment, jurisdiction and functions of courts, court के फंक्शंस क्या हो गए। अच्छा, अब इसमें बता रहा है कि कौन कौन से कोर्ट्स की डिस्कशन हुई है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, हाई कोर्ट्स की, फेडरल शरिया कोर्ट। फेडरल शरिया कोर्ट समझ लीजिए हाई कोर्ट की ही एक टाइप है, ये भी एक तरह की हाई कोर्ट है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ कमेंट करती है शरिया रिलेटेड मैटर्स के ऊपर। यानी पूरे पाकिस्तान में अगर कोई भी कानून शरीयत के अगेंस्ट हो तो फेडरल शरीयत कोर्ट की जिम्मेदारी होती है कि ये बताए सुप्रीम कोर्ट को, और सुप्रीम कोर्ट इसके एडवाइस के मुताबिक उसको कानून साजी करे, ताकि जो मुल्क का इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है ना, तो उसमें जो कवानीन है, हालांकि कुछ हमने गोरों से भी कवानीन ली है, लेकिन, अ, पाकिस्तान का जो आइन है वो क्या कहता है कि जो कवानीन होंगे वो इस्लाम की रोशनी में बनाए जाएंगे। इसलिए अगर कोई कवानीन ऐसे हैं जो कि इंग्लिश लॉ से ड्राइव होने की वजह से इस्लामिक प्रिंसिपल के अगेंस्ट है, तो उनको चेंज करना चाहिए। वो क्या करना चाहिए? चेंज करना चाहिए। जैसे एक सजेशन मुझे इनकी याद है, फेडरल शरीयत कोर्ट ने एक सजेशन दी हुई है जिसके ऊपर अमल अभी तक, और भी बड़ी सजेशन है, सूद के ऊपर भी आपने देखा होगा, आ, उन, उनकी सजेशन हैं।
Yes sir. Yes sir.
एक सजेशन ये थी कि कॉन्ट्रैक्ट एक्ट ये कहता है, इंग्लिश लॉ से ड्राइव किया गया ना, तो, तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट ये कहता है अगर आपकी चीज़ में कोई ख़राबी है तो आपके लिए ज़रूरी नहीं है बायर को बताना। ये हमने पढ़ा हुआ ना, silence is not a fraud. जबकि इस्लामिक रूल्स ये कहते हैं कि अगर कोई बंदा बेच रहा है और उसकी चीज़ में कोई ख़राबी और उसे पता है तो वो ग्राहक को बता दे कि इसमें ये ख़राबी है। अब ये वाली कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की प्रोविजन इस्लामिक रूल्स के अगेंस्ट है, तो उन्होंने कब से कहा भाई इसको चेंज कर दो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को, वो कहता है नहीं नहीं हमने बड़े फैसले, जो, जो भी रीजन है। बहरहाल फेडरल शरीयत कोर्ट का ये काम है। क्लियर हो गया? तो जूरिस, ये जो जुडिशरी है, जुडिकेचर, इसमें क्या क्या डिस्कस हुआ है? Establishment and functioning of courts, जिसमें सुप्रीम कोर्ट भी है, हाई कोर्ट्स भी है, फेडरल शरीयत कोर्ट भी है, और provisions related to appointment, qualification and remuneration of जजेस। जजेस की अपॉइंटमेंट कैसे होगी, क्वालिफिकेशन, रिम्यूनरेशन कैसे होगी, हाई कोर्ट का जज कौन बनेगा, सुप्रीम कोर्ट का जज कौन बनेगा, वगैरह वगैरह। ये सारा प्रोसीजर अपॉइंटमेंट, क्वालिफिकेशन, जिस तरह अपॉइंटमेंट, क्वालिफिकेशन, रिम्यूनरेशन वगैरह हमने पढ़ी थी ना थोड़ी देर पहले, किन की? M N As, M P As की, गवर्नर्स की, ठीक है, स्टडी किया था हमने कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट और गवर्नर्स इनकी रिम्यूनरेशन, इनकी क्वालिफिकेशन क्या होगी, किस सेक्शन में पढ़ा था? फेडरे, अच्छा फेडरेशन में हमने प्रोविंशियल्स के, प्रोविंसेस के बारे में पढ़ा था। मैं प्रोविंशियल गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, मैं गवर्नर्स की बात कर रहा हूँ। ये किस सेक्शन में पढ़ा था? प्रोविंसेस वाले में पढ़ा था। फेडरेशन में थोड़ी पढ़ेंगे ये, फेडरेशन में तो कुछ और चीजें लिखी हुई थी। क्या लिखी हुई थी फेडरेशन में चीजें? प्रेसिडेंट के बारे में, पार्लियामेंट के बारे में, ठीक है। तो फर्क, फर्क समझ आया ना, किस किस चीज के बारे में, किन लोगों के बारे में इंफॉर्मेशन किस सेक्शन में लिखी हुई है। M N A, M P A बनने का जो क्राइटेरिया है, क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया किस सेक्शन में लिखा हुआ है? M N A, M N A, M N A करें, फेडरेशन, फेडरेशन।
Parliament. Parliament.
और जज बनने के लिए Judicature. Next, other provisions, contempt of court. किस चीज को कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट समझा जाएगा, इसकी सजा क्या दी जाएगी? कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट समझते हैं ना, अदालत के हुक्म की तामील ना की जाए, हुक्म अदूली की जाए, contempt of court. Supreme judicial council, supreme judicial council क्या है? ये क्या होता है, कभी सुना आपने टीवी में? सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल, जजेस अगर कोई करप्शन करें या कोई ऐसा काम करे जो कि जुर्म हो, इनके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन कहाँ होगी, इनके खिलाफ केस की सुनवाई कहाँ, कौन करेगा? Supreme judicial council. भाई आम लोगों को अगर कोई गलत काम करे तो जजेस सुनते हैं केस, और जजेस गलत काम करें सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल। ये पिछले दिनों कौन सा केस चल रहा था इनके पास, जस्टिस फाइज ईसा वाला केस। तो जजेस के खिलाफ किसी भी किस्म की कंप्लेन हो, रेफरेंस फाइल करना उसको सुप्रीम जुडिशियल, तो उसके प्रोसीजर लिखे हुए हैं। जुडिशरी क्लियर, कोई प्रॉब्लम तो नहीं इसमें? इसमें क्या बताता है मेन कोर्ट्स की स्टैब्लिशमेंट, जजेस की क्वालिफिकेशन, डिस्क्वालिफिकेशन और कुछ प्रोसीजर्स जैसे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का और सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल का। आठवां इलेक्शन, इसमें किसका जिक्र आएगा? इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का। कह रहा है formation and duties of election commission and chief election commissioner. जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा उसकी ड्यूटीज क्या हैं, क्या काम करना है उसने, इलेक्शन कंडक्ट करवाना किस तरीके से, फेयर इलेक्शन कंडक्ट करवाना है उसने। Electoral laws and conduct of election, election किस तरीके से कंडक्ट करवाए जाएंगे, ठीक है, ये प्रोसीजर सारा इलेक्शन वाले हिस्सा में डिस्कस हुआ है। क्लियर? इसका मतलब है चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जो क्वालिफिकेशन होगी, जो उसका रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज होगी, भाई उधर पढ़ कुछ नहीं लिखा हुआ उधर, ये, ये काम की चीज है जो एग्जाम में आएगी आपने पूछनी है, इसको देखो। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है, क्वालिफिकेशन, अपॉइंटमेंट, रिम्यूनरेशन, सारी डिस्कशन कहाँ होगी? इस इलेक्शन वाले सेक्शन में। जुडिकेचर, उसके बाद इलेक्शन, फिर इसके बाद इस्लामिक पर all existing laws shall be brought in conformity with the Holy Quran and Sunnah, कि जितने भी पाकिस्तान में कवानीन है किसके मुताबिक उन्हें ढाला जाएगा? इस्लामिक लॉज के मुताबिक ढाला जाएगा। An Islamic Council will be established. This section describes composition and functions of the Islamic Council. एक इस मकसद के लिए इस्लामिक काउंसिल बनाई जाएगी जो कि सारे कवानीन का जायजा लेगी, और ये इस्लामिक काउंसिल रिपोर्ट करते हैं फेडरल शरीयत कोर्ट को, और फेडरल शरीयत कोर्ट बेसिकली जो शरई लिहाज से मुतय्यन करता है कवानीन और उसकी इम्प्लीमेंटेशन और जो भी उनकी पनिशमेंट होती है। तो यहाँ पे इस्लामिक काउंसिल जो इस्टेब्लिश की जा रही है ये फेडरल शरीयत कोर्ट को रिपोर्ट करेगी और फेडरल शरीयत कोर्ट फिर आगे सुप्रीम कोर्ट को रिकमेंडेशन और गवर्नमेंट के साथ रिकमेंडेशन शेयर करेगा। एमरजेंसी प्रोविजन, अच्छा ये जितने भी हमने बुनियादी हकूक पढ़े थे ना, पढ़े थे फंडामेंटल राइट्स, क्या थे फंडामेंटल राइट्स? फंडामेंटल राइट्स क्या थे? स्टेट की डेफिनेशन, फिर उसके बाद एजुकेशन की बात की थी उसने, लीगल प्रोटेक्शन की बात की थी। ये फंडामेंटल राइट्स। आइन में मार्शल लॉ का कंसेप्ट नहीं है आइन में, लेकिन इमरजेंसी का कंसेप्ट है कि अगर मुल्क में ऐसी सूरत हाल पैदा हो जाए कि उसको संभालने के लिए कुछ स्ट्रिक्ट एक्शन लेने की ज़रूरत हो तो सदर के पास इख्तियार है, वो मुल्क में एमरजेंसी लगा सकता है। एमरजेंसी में जो लोगों के बुनियादी हकूक़ होते हैं वो मुअत्तल हो जाते हैं, यानी एमरजेंसी में फिर लोगों को जो गवर्नमेंट ऑर्डर करे उसके मुताबिक ही अमल करना पड़ता है। कोई इंसान एमरजेंसी में अगर गवर्नमेंट मना कर दे भाई कोई जलसे जुलूस नहीं होंगे, तो कोई जलसे जुलूस नहीं होंगे। कोई ये नहीं कहेगा कि आइन मुझे बुनियादी हक देता है कि मैं अपना इजहार राय की आज़ादी हो मुझे और मुझे लॉ की प्रोटेक्शन हो। नहीं, अगर गवर्नमेंट मना कर दे कि भाई घर से बाहर नहीं निकलना तो घर से बाहर नहीं। एमरजेंसी उस सिचुएशन को कहते हैं जिसमें लोगों के बुनियादी हकूक सस्पेंड हो जाते हैं। कहते हैं इमरजेंसी पर प्रेसिडेंट में impose emergency due to war और इंटरनल डिस्टर्बेंस। इस तरह के एक्सट्रीम केसेस में वार हो, इंटरनल डिस्टर्बेंस हो, प्रेसिडेंट इमरजेंसी लगा सकता है मुल्क के अंदर। फंडामेंटल राइट्स में भी suspended during emergency period. Revocation of proclamation, कोई ऐलानात वगैरह कोई किए उनको रिवोक किया जा सकता है, कैंसिल किया। यानी इमरजेंसी सिचुएशन में कोई भी रूटीन में जो गवर्नमेंट ने रूल्स बनाए हों, जो ऐलानात किए हों, उन सबको सस्पेंड किया जा सकता है ताकि उस मसले को डील किया जाए जिस मसले की वजह से इंटरनली डिस्टर्बेंस है। जैसे वार की सिचुएशन ऐसी है ना, अब जाहिर है रूटीन नेचर में जो भी मामला चलते हैं ड्यूरिंग वार वो मामला वैसे थोड़ी चलेंगे। एमरजेंसी पर फिर अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन बन गया, इसके खिलाफ तो नहीं जा सकते, जो इसके खिलाफ जाएगा वो संगीन गद्दारी का मुर्तकिब होगा। लेकिन क्या इस आइन को तब्दील किया जा सकता है? कैसे किया जा सकता है? कैसे? This section describe procedure to amend constitution by act of Majlis Shura. Parliament का तर्जमा है मजलिस शुरा। ये पार्लियामेंट लॉ ने लॉ को बनाया है, पार्लियामेंट ही लॉ को अमेंड भी कर सकते। किस तरीके से अमेंडमेंट होगी वो प्रोसीजर उन्होंने बताया। प्रोसीजर हमारे सिलेबस में नहीं, सिर्फ इतना पता है होना चाहिए क्या इनमें उस प्रोसीजर का जिक्र है।
मिसलिनियस, इसके अलावा मिसलिनियस सेक्शन में establishment and constitution of public service commission, सरकारी अफसरान कैसे अपॉइंट किए जाएंगे, पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में एस्टेब्लिश किया जाएगा commission. Command and function of armed forces, army के बारे में, administration of tribal area, tribal areas को कैसे एडमिनिस्टर किया जाएगा, क्योंकि ट्राइबल एरियाज बेसिकली पाकिस्तान के साथ इल्हाक तो है इनका, लेकिन इनका अपना सिस्टम होता है जिसके मुताबिक वो चलते हैं। Protection to president, governor, minister, national language, के इस्तिस्ना हासिल होगा प्रेसिडेंट को, गवर्नर को, मिनिस्टर को, और नेशनल लैंग्वेज क्या होगी पाकिस्तान की, क्या है नेशनल लैंग्वेज। ये पार्ट्स थे आज वाले पार्ट्स इजी थे वैसे, है ना। आ-, और आज वाले पार्ट्स में खास बात पता है क्या है, हेडिंग से ही आपको पता चल जाता है कि इसके अंदर क्या डिस्कशन होगी। ठीक है, ये वाला आज वाला लेक्चर याद करना निस्बतन आसान है। फिर इसके बाद शेड्यूल्स, फाइव शेड्यूल्स, और किस शेड्यूल में किस चीज का जिक्र है ये भी सुनना है। First schedule describe law exempted from application of constitution. वो कौन कौन से लॉज है जिनके ऊपर ये आइन अप्लाई नहीं होगा, होंगे कुछ लॉ। जैसे समटाइम ऐसा होता है कि मिनोरिटी से रिलेटेड लॉज है, मिनोरिटी से रिलेटेड कुछ लॉज है, जैसे हिंदू फैमिली के ऊपर या हिंदू सोसाइटी के ऊपर जो लॉज एप्लीकेबल होंगे वो जाहिर है हमारे आइन में तो उन्होंने ये लिखा है कि जितने भी लॉज होंगे वो सारे के सारे, अ, कुरान और सुन्नत के मुताबिक होंगे, लेकिन जो मिनॉरिटीज़ हैं, हिंदू हैं, ईसाई है फॉर एग्जांपल, उनके तो जाहिर अपने ला, तो उन, उनके ऊपर ये फिर आइन की प्रोविजन अप्लाई नहीं होगी, वो एग्जेम्प्टेड है। उसमें इस तरह की मजीद कुछ एग्जेम्पशन का जिक्र होगा। Second schedule describe election of president. Second schedule बताता है प्रेसिडेंट का इलेक्शन कैसे, इलेक्शन की तो हमने बात पढ़ी थी, वो तो इलेक्शन वाले हिस्से में उसका जिक्र था। वो इलेक्शन कौन से थे जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, वो जनरल इलेक्शन थे जिसमें M N As, M P As वगैरह को इलेक्ट किया जाता है। प्रेसिडेंट का इलेक्शन, ये वो इलेक्शन है जो पार्लियामेंट में होता है, यानी हम आम अवाम किन को सेलेक्ट कर दिया, जो प्रोसीजर बता रहा हूँ ना, ये आगे चल के ये हमें पढ़ना है, कल या परसों के लेक्चर में इसकी डिस्कशन होगी। हम जो वोटर्स वोट के जरिए से इलेक्ट करते हैं M N A, M P A, अपने इलाके के एम पी एज और एम एन एज को। एम पी एज बैठते हैं प्रोविंशियल असेंबली में और एम एन एज बैठते हैं नेशनल असेंबली। एम पी ए का मतलब member of provincial assembly, M N A का मतलब member of national assembly. M P As अपने में से किसी एक पर्सन को चीफ मिनिस्टर चुन लेते हैं, सी एम, और एम एन एज अपने में से किसी को
प्रेसिडेंट।
नहीं, प्राइम मिनिस्टर चुनते हैं, प्राइम मिनिस्टर चुनते हैं। प्रेसिडेंट चुनने के लिए M N A, sorry parliament, सारी नेशनल असेंबली भी, सेनेट भी और M P S, provincial assembly भी इकट्ठा मिलकर प्रेसिडेंट को चुनते हैं। तो यहाँ पे जो हमने पहले इलेक्शन पढ़े थे वो एम एन एज और एम पी एज के इलेक्शन थे। प्रेसिडेंट का इलेक्शन और प्राइम मिनिस्टर कैसे इलेक्ट होगा उसके लिए प्रोसीजर अलग है। यहाँ पे उसने इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट का प्रोसीजर बताया क्या होगा, जो हमारे सिलेबस में है, ये हमारे सिलेबस में है इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट के, प्रेसिडेंट को कैसे इलेक्ट किया जाएगा, प्राइम मिनिस्टर को कैसे इलेक्ट किया जाएगा, ये भी हमारे सिलेबस में है। Third schedule describe oath of offices. कोई प्राइम मिनिस्टर बनना चाह रहा है, प्रेसिडेंट, जज, आपको पता है वो ओथ लेते हैं, हलफ लेते हैं, उस हलफ के अल्फाज क्या होंगे, किन अल्फाज के साथ हलफ लिया जाएगा, किस किस पोजीशन से हलफ लिया जाएगा, वो कहाँ पे लिखा हुआ है,
थर्ड शेड्यूल
कहाँ? थर्ड, थर्ड शेड्यूल में। Fourth schedule describe legislative list, जो भी लॉ मेकिंग है, लॉ, लॉ बने हैं उनकी लिस्ट, जो इस आइन के मुताबिक लॉज बने। Fifth schedule describe remuneration, terms and condition of services of जज। नहीं, अच्छा वो जजेस वाले सेक्शन में उनकी रिम्यूनरेशन और टर्म्स एंड कंडीशन नहीं लिखी हुई थी, जरा पढ़ के देखें, मुझे लग रहा है शायद उधर देखें प्रोविजन रिलेटेड अपॉइंटमेंट की बात थी, क्वालिफिकेशन की बात थी,
रेम्यूनरेशन की
रिम्यूनरेशन की बात भी थी। अच्छा अच्छा अच्छा, लेकिन वो बात थी सुप्रीम कोर्ट के जजेस की, हाई कोर्ट के जजेस की। इसका मतलब है यहाँ पे कौन से वाले जजेस की बात हो रही होगी? सिविल कोर्ट, जो लोअर कोर्ट के जजेस हैं। मेरा ख्याल, मैंने पढ़ा नहीं हुआ क्योंकि जो चीज सिलेबस में से पढ़ने का क्या फायदा, मैंने ये आईन पाकिस्तान पूरा नहीं पढ़ा हुआ, ठीक है, सिर्फ एक दफा ओपन करके इसकी हेडिंग्स और रीड करके जो अहम पॉइंट्स थे वो इसमें इंक्लूड कर दिए। इसमें आई कैप की बुक में, अ, कुछ पॉइंट्स ऐसे थे जो नहीं थे, मुझे इंटरेस्टिंग लगे, जब मैंने आइन पढ़ा था मुझे इंटरेस्टिंग लगे तो मैंने वो भी उसमें ऐड कर दिया। आप जब आई कैप की बुक के साथ कंपेयर करेंगे ना तो आपको नजर आएगा कि हमारी वाली जो बुक है इसमें कुछ पॉइंट्स एडिशनल हैं, तो वो मुझे अंडरस्टैंडिंग के लिए लगा बेहतर हैं, इंक्लूड कर देने चाहिए, इसलिए मैंने इंक्लूड कर दिए। वो एक दफ़ा मैंने आइन पढ़ा था, वो भी सरसरी तौर पे, उसके बाद नहीं पढ़ा। तो शेड्यूल की तरफ तो मैं गया ही नहीं, ठीक है। अगर शेड्यूल पढ़े तो, तो फिर मुझे, मैं कंफर्म हो कि आपको क्या था कि ये जो remuneration terms and constitution, sorry, remuneration terms and condition of services of जजेस की बात कर रहा है, इसमें सारे जज शामिल है कि सिर्फ लोअर कोर्ट के जज शामिल है। लेकिन बहरहाल मेरा ख्याल है, मेरा ख्याल है कि इसमें सिर्फ लोअर कोर्ट के जजेस होंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के जजेस, हाई कोर्ट के जजेस, फेडरल शरीयत कोर्ट के जजेस के बारे में अलहदा उसने सेक्शन दिया हुआ, पार्ट दिया हुआ बाकायदा। क्लियर? चलिए, तो याद कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। अब आगे चलें नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ। जी
यस सर चलेंगे।
याद करना है ये।
अच्छा चलिए आप ऐसा कीजिए, हाँ आपको मैं रीडिंग असाइनमेंट दे रहा हूँ जो आपने घर बैठ के नहीं, अभी यही क्लास में बैठ के ही, लेकिन कुछ नहीं पढ़ाऊंगा, लेकिन अभी चूंकि हमारे पास टाइम है आपको रीडिंग असाइनमेंट दे रहा हूँ। लर्निंग ऑब्जेक्टिव फोर, फाइव में कुछ चीज़ें हैं समझाने वाली। लर्निंग ऑब्जेक्टिव फोर ये एक इंफॉर्मेटिव लर्निंग ऑब्जेक्टिव है जिससे आपको जो पाकिस्तान का सिस्टम है कि पाकिस्तान में कानून साजी कैसे होती है, इस बारे में आपको इंफॉर्मेशन पढ़ाना ज़रूर है। मैंने ये नहीं मैं कह रहा कि आपने खुद पढ़ के तो खुद ही समझ लेना, नहीं, मैंने खुद पढ़ाना है, समझाना भी है, लेकिन आपने एक दफ़ा रीडिंग की होगी ना तो बहुत सी चीज़ें आपके जहन में बैठ जाएंगी, मेरे लिए समझाना आसान होगा। पढ़ेंगे हम इसको नेक्स्ट लर्निंग ऑब्जेक्टिव में ही, ठीक है, कल के लेक्चर में पढ़ेंगे, लेकिन अभी सिर्फ आपने इसको जो ऑफिशियली अभी आपने सिर्फ इसको रीड कर लेना है। क्लियर? पहले आप ऐसा कीजिए कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो हमने पढ़ा एक दफ़ा उसकी रीडिंग कर लें, फिर इसके बाद लर्निंग ऑब्जेक्टिव फोर इसकी रीडिंग करनी है आपने, ठीक है जी। ऑफिशियली आज का लेक्चर यहाँ पे कंक्लूड करते हैं, लेकिन अभी आपकी छुट्टी नहीं है, और ऑनलाइन वाले स्टूडेंट आप लोगों ने भी लेक्चर ख़त्म होने के बाद ये रीडिंग ज़रूर करनी है। Learning objective three constitution of Pakistan, खास तौर पे जो आज पार्ट्स पढ़ाए हैं इनकी इंफॉर्मेशन, और लर्निंग ऑब्जेक्टिव फोर लेजिस्लेटिव बॉडीज, ठीक है। ये हाँ, कल का लेक्चर भी ड्यूरेशन कम थी, आज के लेक्चर की भी ड्यूरेशन कम है। ये सिर्फ इसलिए कि हम जब लेक्चर प्लान कर रहे होते हैं ना, सिर्फ ये हमने डिसीजन नहीं करना होता कि मैं टीचर एक घंटे में कितना पढ़ा सकता है, हमने इस चीज़ को भी सामने रखना होता है कि स्टूडेंट एक, एक दिन में कितना याद कर सकता है। तो अगर हमें लगे कि हम पढ़ाया तो हमने कम है लेकिन स्टूडेंट के याद करने के लिए सफिशिएंट है, तो उसे हम वहाँ पे ब्रेक लगा। जैसे कल भी मैंने ऐसे किया, नॉर्मली हम ऐसा नहीं करते, नॉर्मली आपको पता है हमारा लेक्चर पूरे ड्यूरेशन का होता है, तकरीबन पचास मिनट से लेके एक घंटा साठ मिनट के दरमियान का, लेकिन कल का भी शायद आधे घंटे का था, आज का भी आधे घंटे का, सिर्फ इसलिए ताकि आप याद कर ले। तो आपको ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान याद करना है, याद करना है। चलिए इसको रीड कर लीजिए एक दफ़ा, और फिर लर्निंग ऑब्जेक्टिव फोर की भी रीडिंग कर लीजिए। आज का लेक्चर ऑफिशियली यहाँ पे ख़त्म करते हैं हम। अल्लाह हाफिज़।